जम्मू कश्मीरी काई की आज जो हमारी पत्रकार वारता है देखिए पिछले 300 दिन लगबद हो चुके हैं जम्मू के सुरक्षी स्थानों पर अपने तबादले की मांग को लेकर कश्मीरी पंडित कश्मीरी हिंदू बाई जम्मू संभाग के अरक्षन श्रेनी के करमचारी लगातार धरना पर दर्शन पर बैटे हैं मगर सरकार इनको रहा जेने की जगा इनको आर्थिक रूप से भी तंग कर रही है पिछले 6-7 महीने हो चुके हैं इनका बेतन बंद कर दिया जा गया है इनको दबाब बनाया जा रहा है कि यह कश्मीर में जाकर अपनी जॉइनिं महा शिवरातरी परवार आ रहा है जिसको बहुत धूमदाम से हिंदू लोग मनाते हैं कश्मीरी पंडित लोग मनाते हैं तो सरकार से अपील है कि महा शिवरातरी परव से पहले पहले इनका बेतन जारी किया जाए इनको रहा दी जाए सुरक्षी जगापत इनका तबादला की जाए देखिए इसके साथ ही पांच अगस 2019 को जम्मू कश्मीर से धारा 370 समापत कर दी गई थी उस समय जो 412-370 से पहले इनके इनसे जो 412-412 जो लिया गया था उनको भी जो है रद माना जाना चाहिए और इनका जो एक तबादला नीती बनाई जाए इसके साथ ही जो सरकार लगातार कुछ कश्मीरी पंडितों को कुछ हिंदूों को कश्मीर के अंदर बेज कर मातर कुछ हजार हिंदूों को मैं तो कहूंगा जिसकी तादाद 4000-45 के बीच में है लगातार यह दावा कर रही है कि हमने कश्मीरी पंडितों का पुनरवास कर दिया जबकि 7 लाग के आसपस लोग यहां पर कश्मीरी विस्तापित है तो मातर कुछ हजार लोगों को जो है वहां पर पुनरवास करने से या नोकरियां देने से तमाम कश्मीरी विस्तापितों का पुनेवास नहीं कहा जा सकता ये खाली एक आर्थिक पैकेज है और इस पैकेज के अंदर खाली कश्मीरी हिंदू को नहीं सिक भाईयों को भी मुस्लिम भाईयों को भी जो है नोक्रियां दी गई थी तो सरकार से हमारी अपील है जन्ता को गुम्रा करना बंद करे जमीनी तोर पर इन कश्मीरी भाईयों को और हिंदू भाईयों को जो वहाँ पर कारे रत हैं प्राइम मिस्टर रोजगार योजना के तैत उनको रहा दी जाए जब तक कश्मीर के हालात नहीं सुदरते इनको सुरक्षी स्तलों पर इनका तबादला किया जाना चाहिए